गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। Sunrisers Hyderabad का स्क्वाड एनालिसिस आपके सामने लेके हाजिर हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि कैसे एक Team ऑक्शन में जाती है और वहाँ जाके एक अलग ही चीज़ सामने आ जाती है। तो बात करते हैं इस, इस, इस Team की और इस Team के स्क्वाड एनालिसिस की। तो शुरू करते हैं। I hope आप वीडियो लाइक करके आगाज़ कर रहे हो। ये शायद पांचवी Team होगी और ऐसे ही बाकी तीन टीम्स आज के दिन में आपको मिल जाएंगी। तो आईपीएल परफॉर्मेंस में देखें 2016 में परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस बेहतरीन था। ये Team अच्छा खेलती है, कंसिस्टेंट खेलती है, अपना कोर बरकरार रखती है। इसके सात से आठ प्लेयर पूरे टूर्नामेंट में सेम रहते हैं, ये एक दो प्लेयर चेंज करते हैं सिचुएशन के हिसाब से। बहुत ही टैक्टिकली Sunrisers Hyderabad खेली जाती है, पैसा ज़्यादा खर्च नहीं करती है, लेकिन जिस प्लेयर्स को इन्होंने इस बार लिया है उस पर बात करेंगे। विनिंग परसेंटेज इनका 53 है जो काफ़ी अच्छा है और प्लेऑफ छः बार पहुंच चुके हैं आठ सीज़न में, जिसमें और आखिरी पाँच सीज़न में कोई भी ऐसा सीज़न नहीं जहाँ पे ना पहुँचे हों। हाईएस्ट विन परसेंटेज इनका है पंजाब किंग्स के अगेंस्ट में, किंग्स इलेवन पंजाब जो था, और दिल्ली कैपिटल्स के अगेंस्ट में। अब लेकिन इनका लोएस्ट विनिंग परसेंटेज है सी एस के और कोलकाता नाइट राइडर्स के अगेंस्ट में। तो ओवरऑल है ये आईपीएल के सीज़न का जो ओवरऑल आपको पर्सपेक्टिव देगा। नॉलेज ट्रिविया है कि अभी तक मैक्सिमम रन SRH के लिए टिल डेट किस प्लेयर ने बनाए हैं ये आपको बताना है। हैशटैग VIVOIPL और हैशटैग GLT family के साथ। Players in charge David Warner और Trevor Bayliss, Trevor Bayliss coach और David Warner captain as always. और ये है पूरा लॉट जिसमें इन्होंने इस बार ले लिया मुजीब को, तो इनका कंप्लीट हो गया ट्रायो अफगानिस्तान का, राशिद खान, मोहम्मद नबी और मुजीब। और साथ में इन्होंने मिचेल मार्श चले गए हैं और मिचेल मार्श की जगह आ गए हैं जेसन रॉय। तो ये एक दूसरा चेंज है, मिचेल मार्श चले गए क्या, उन्होंने नाम वापस ले लिया। तो अब इनकी Team कैसे दिखती है, पहले Team कैसे दिखती है, प्रोबेबल Playing11 क्या होती है और उस बेसिस पे ये क्या करते हैं। तो एक बार Playing11 देखें। Playing11 में David Warner खेलेंगे, हर बार बेरिस्टो से ओपन कराई जाती है, लेकिन end of the season last year आप साहा को खिला रहे थे तो एक इंडियन ऑप्शन मिल जा रहा था आपको कीपिंग का, और साथ में आप फिर इसकी वजह से एक फॉरेन प्लेयर ला रहे थे जो थे केन विलियमसन। तो इससे हो क्या रहा था, मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा बढ़िया हो रहा था। केन विलियमसन नीचे खेल रहे थे चौथे नंबर पे और मनीष पांडे तीसरे नंबर पे, जिससे एक मिडिल ऑर्डर को एक एंकर रोल मिल रहा था। पिछली बार विजय शंकर इंजर्ड हो गए थे, अच्छा खेल रहे थे। इस बार आ, अगर आप आखिरी मैचेस देखो तो एक फिफ्टी मार के आ रहे हैं, ये आखिरी टी ट्वेंटी मैचेस हैं और विकेट्स भी ले रहे हैं, तो अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं अभी भी। सेम सिनारियो आप साहा के लिए बोलोगे और मनीष पांडे के लिए दो मैच में अच्छा खेला है, वो उनके हमेशा ऐसा रहा है स्टार्ट, अगर थोड़ा लक मिल गया साथ में तो वो बहुत अच्छा खेल जाते हैं। अदरवाइज़ ये जो पांच प्लेयर दिख रहे हैं ये काफ़ी कुछ कर रहे हैं, लेकिन जो छठा प्लेयर है उस नाम की मैं बात करने वाला हूँ वो है केदार जाधव। बहुत लोग इस प्लेयर को इग्नोर करेंगे। केदार जाधव आखिरी पांच टी ट्वेंटी मैच में ये आपके सामने दो दो फिफ्टी, ठीक है, उसके साथ उनके पास Team में ऑप्शन है, लेकिन उसके साथ एक जो वो एस्पेक्ट दे रहे हैं वो है बॉलिंग का। टी ट्वेंटी में उन्होंने बॉलिंग नहीं करी, विजय हजारे में आखिरी मैच में बॉलिंग करी शायद जो एक मार्च को हुआ, उसमें भी दो विकेट लिए। और वो जो बॉलिंग करते हैं ना, उससे वो जो ऑफ स्पिनर वाला रोल है जो इस Team में पिछले साल नहीं था, अगर आप याद करो हम हमने जब इसका स्क्वाड एनालिसिस करा था SRH का, हम बार बार कहते थे इस Team के पास एक कमी रह गई है, इसके पास जो भी बॉलर्स हैं वो एक ही तरफ की तरफ जा रहे हैं, अगर राइट हैंडर्स के लिए बॉल बाहर जा रही है, लेफ्ट हैंडर्स के लिए ऐसा कुछ नहीं। और इस बार इन्होंने मुजीब ले लिया, लेफ्ट हैंडर्स के लिए नबी को खिलाना पड़ता, मतलब नबी थे इनकी Team में लेकिन नबी को उतना खिलाया नहीं जा रहा था, तो बेसिकली एक ऑफ स्पिनर हमेशा लैक कर रहे थे इंडियन। इस बार इन्होंने क्या किया, केदार जाधव को रख लिया, तो एक तो बैटिंग थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग करी है, एक मैं बहुत खास ऑब्जर्वेशन बताने वाला हूँ आगे चल के, वो आप देखना। और बैटिंग के साथ थोड़ा सा अगर ये बॉलिंग भी करा गए, दो ओवर करा गए, चार तीन ओवर करा गए, किसी भी तरह मतलब कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूशन दे गए, तो ये बहुत हेल्प कर सकता है। सबने इनको इग्नोर कर रखा था, इस Team ने लिया है और SRH मानी जाती है ये देखने के कि कहाँ उनको वैल्यू फॉर मनी मिल रहा है। केदार जाधव एक ऐसी चीज़ है जो अगर अगर ये परफॉर्म कर गया तो आप देखते रह जाओगे Team कितनी बढ़िया दिखेगी, क्योंकि इसके बाद इसके बाद मैं Team में छेड़ना ही नहीं चाहूँगा। जहाँ पे मेरे को स्पिन पिच दिखेगी मैं यहाँ डाल दूंगा मोहम्मद नबी को, जहाँ मुझे पेस थोड़ी सी लगेगी पिच में वहाँ मैं डाल दूंगा जेसन होल्डर को। तो बहुत क्लियर कट डायरेक्शंस हैं। और इसके बाद आपके चारों फिक्स्ड हैं, संदीप शर्मा, टी नटराजन, राशिद खान और भुवनेश्वर। जहाँ पे आपको लगेगा स्विंग ज़्यादा है संदीप शर्मा, जहाँ आप थोड़ा सा पेस पे जाना चाहोगे आप शायद खलील अहमद को खिला लोगे। बहुत ही ज़्यादा क्लियर कट इनका तो बॉलिंग सेक्शन तो ऑलमोस्ट सॉर्टेड है। ऐसे पांच बॉलर जिनको इतना एक्सपीरियंस है सबके पास नहीं है, और यही एक बड़ी बात है जो इनके इनकी Team में दिख रही है कि पांच बॉलर सेटल्ड हैं। आप बस जो पिछली बार की दिक्कत थी वो थी मिडिल ऑर्डर की, मिडिल ऑर्डर संभाल नहीं रहा था कोई। अगर बेयरस्टो और वार्नर अच्छा भी खेल लेते तो भी मिडिल ऑर्डर में कोई नहीं कंटिन्यू कर रहा था, मनीष पांडे आउट हो जा रहे थे जल्दी। तो उस वजह से विजय शंकर एक तो वापस आए हैं इंजरी से और खेला भी अच्छा है, और केदार जाधव को रखा है, तो ये एक वो पॉइंट है जो इनका गैप था। लेकिन क्या अभी भी कुछ गैप रह गए हैं वो हम बात करेंगे, ठीक है। नबी को मैंने बताया जैसे नबी और होल्डर में चेंज होता रहेगा हमेशा, कहीं कहीं पे क्या पता आप बीच में आ, कोई इंजरी हो जाए तो नबी को ज़्यादा देखो। अब इन्होंने एक चीज़ करी, मिचेल मार्श बाहर गए तो इन्होंने जेसन रॉय को ले लिया। अब मिचेल मार्श के बाहर जाने पे इन्होंने इससे पहले एक प्लेयर को और छोड़ा है, वो है बिली स्टैनलेक। तो इन्होंने बेसिकली दो पेसर छोड़ दिए, मिचेल मार्श 140 के आसपास चले जाते थे, 135 से 140, और बिली स्टैनलेक तो सबको पता है अच्छी खासी पेस से बॉलिंग कराते हैं। तो इनके पास जो एक एक्स फैक्टर था कि कहीं आपको लग रहा है कि यार ये पिच बहुत अच्छी बाउंस दे रही है, क्यों ना मैं अपना जो एक्सप्रेस पेस वाला बॉलर है वो कराऊँ। अगर आपने पिछली बार नोटिस किया हो, मिडिल ओवर्स में सब लोग क्या कर रहे थे, दिल्ली कर रही थी नोकिया को इंट्रोड्यूस, रबाडा बीच में आ रहे थे बॉलिंग करने, कोई जो बाकी Team से वो बुमराह को, जैसे मुंबई बुमराह को लेके आ रही थी। तो बेसिकली पेस से थोड़ा सा बीट करने की कोशिश करी गई थी, और ये थोड़ा सा अलग प्लॉय था क्योंकि नॉर्मली मिडिल ओवर्स में आप स्पिनर्स को देखते हो। तो अब इनको क्या करना था, एक एक हार्ड कोर पेसर रखना चाहिए था, लेकिन जेसन रॉय को लिया। अब जेसन रॉय को क्यों लिया, एक तो ट्रेवर बेलिस काफ़ी माना जाता है, काफ़ी बैक करते हैं उनको। दूसरा ये भी बात है कि कल को David Warner इंजर्ड हो गए या फिर आपके पास बेरिस्टो नहीं है और आपको एक ओपनर चाहिए तो आप जेसन रॉय को ले सकते हो। और दूसरी बात, जेसन रॉय बेरिस्टो का कॉम्बिनेशन भाई टी ट्वेंटी इंग्लैंड में देखो, इंग्लैंड क्या खेली थी, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है इन दोनों के नाम कि इन दोनों ओपन साथ में करते हैं और क्या तबाही से परफॉर्म कर रहे हैं इंग्लैंड के लिए। हाँ वो इंग्लैंड है ज़रूर, लेकिन फिर भी अभी तो खेल के इंडिया में ही गए हैं और परफॉर्म ज़बरदस्त किया है, तो एक मे भी इस वजह से जेसन रॉय के साथ गए हैं। एज अ Backup मुझे नहीं दिखते ये जल्दी खेलते हुए, जब तक कोई बहुत बड़ी इंजरी या कुछ नहीं हो जाता। मुजीब मैच दर मैच कोई इंजर्ड हुआ तब इनको भी जगह मिलेगी, नहीं तो अभी दिख नहीं रही है फ़िलहाल, या बहुत ज़्यादा टर्निंग ट्रैक हुआ तो खिलाया जाएगा। जो केदार जाधव वाली पोजीशन है वहाँ जो पिछले साल लोग खेल रहे थे वो थे अब्दुल समाद, जो बहुत इंप्रेस किया था अपनी थोड़ी सी लेग स्पिन और हिटिंग से, और साथ में थे प्रियम गर्ग जो अच्छा परफॉर्म करके आ रहे हैं अभी ऑलरेडी सीरीज़ में। डिसेंट सा है, लेकिन आखिरी पाँच मैच देखोगे ओवरऑल ठीक कर रहे थे, लेकिन आखिरी पाँच मैच में आपको दिखेगा कि उतना ज़्यादा प्रभावित नहीं किया, तो मुझे ये Playing11 में तो दिख नहीं रहे हैं अभी फ़िलहाल के लिए। और उसके अलावा अगर आप देखो तो केदार जाधव का रोल ज़्यादा बड़ा दिख रहा है। बॉलिंग में इनके पास Backup बहुत है, संदीप शर्मा की जहाँ ज़रूरत नहीं लगी या नटराजन इंजर्ड हुए, आप बेसल थम्पी, सिद्धार्थ कौल, खलील अहमद की तरफ जा सकते हो जो अच्छा खासा रोल देते हैं। और अगर आपको एक स्पिनर चाहिए आप जगदीश सुचित और शहबाज नदीम की तरफ जा सकते हो। अभिषेक शर्मा पिछली बार भी एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर थे जो थोड़ा बहुत बॉलिंग भी करा रहे थे, और साथ में आप उनका स्कोर देखो तिहत्तर, एक सौ सात और तीस, ये सिर्फ टी ट्वेंटी का स्कोर है जो बताता है कि वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर चुके हैं। विराट सिंह जिसकी हमने पहले वीडियो में बात करी थी, इनको मौका मिला नहीं है और ये भी वही काम करेंगे फिनिशिंग का। पिछली बार भी आ, हम लोग सोच रहे थे दिया जाएगा, अब बस बेसिकली सब कुछ रिलाई करता है इंजरी पे। जैसे पिछली बार विजय शंकर इंजर्ड हो गए तो उनकी जगह बाकियों को खिलाना पड़ा। अगर केदार जाधव विजय शंकर इंजर्ड नहीं होते, इन लोग को फिर से मौका कम ही मिलेगा, ऐसा मुझे लगता है। बाकी देखते हैं Team क्या करती है, हैपनिंग्स क्या हुई हैं और वीकनेस क्या है। तो मैं हैपनिंग्स तो जैसे मैंने कहा जेसन रॉय आ गए, लेकिन वीकनेस क्या है, जो लेफ्ट हैंडर वाला इशू बताया था मैंने कि सामने लेफ्ट हैंडर हो तो कोई ऑफ स्पिनर चाहिए, नबी मुजीब को खिलाया नहीं जाता था, तो अब उन्होंने वो थोड़ा सा एड्रेस किया है। अभी भी मैं नहीं कहूँगा प्रॉपर बॉलर है, लेकिन के, के केदार जाधव जो काम कर सकते हैं वो शायद ये वाला गैप एड्रेस कर सकें। और अगर आप दूसरा देखो तो एक बहुत बड़ी दिक्कत है जो मुझे लगती है इनको सॉल्व करनी है, जहाँ पे कोर लेग स्पिनर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मुंबई इंडियंस को देखो तो आपके पास क्या है, राहुल चाहर आएंगे या फिर कृणाल पांड्या आएंगे। आपके पास बैटिंग लाइनअप में एक ही लेफ्ट हैंडर है, बाकी राइट हैंडर्स ही हैं पूरी Team में सात नंबर तक। तो यहाँ पे एक दिक्कत है और ये इन्होंने सॉल्व नहीं करी, तो ये एक बड़ा पॉइंट होगा जब खासकर मुंबई के साथ खेलें, जहाँ पे कोर लेग स्पिनर्स हैं या कोर ऐसे बॉलर्स जो बॉल बाहर निकालते हैं स्पिन में, तो एक वो दिक्कत है। और तीसरी जैसे मैंने कहा एक हार्ड कोर फास्ट बॉलर जिसकी जो बीच में सिर्फ पेस से सरप्राइज़ करने के लिए Team में आए। अगर आपने ध्यान दिया हो इतना सारा पैसा जाए रिचर्डसन पे खर्च करा गया, वजह थी क्योंकि Team को चाहिए एक ऐसा प्लेयर जो ऐसा कुछ कर सके। मॉरिस पे इतना पैसा खर्च हुआ वो इसी वजह से।
अब आते हैं Strength पे। Strength में क्या लगता है, सब एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, सबने सिचुएशन खेली हुई है और ऑलमोस्ट सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जो इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस रखते हैं, अनलेस एंड अनटिल समाद और अभिषेक खेलें। बॉलिंग यूनिट बहुत अच्छा है, भुवनेश्वर अपने रिदम में आ गए और बहुत बड़ा रीज़न SRH की सक्सेस का भुवनेश्वर कुमार ही रहते हैं। तो भुवनेश्वर कुमार अगर अपनी रिदम में है, आप देखोगे कि डेथ बॉलिंग सॉर्टेड है, मतलब दिमाग एक ओपनिंग जो स्विंग होती है और फिर डेथ बॉलिंग दोनों हेल्प करेगा भुवनेश्वर कुमार। और संदीप शर्मा विकेट्स ले ही लेते हैं, आरसीबी के फेवरेट हैं, मतलब आरसीबी के उनकी फेवरेट हैं, उल्टा बोलना चाहूँगा। तो बॉलिंग फिर भी बेटर है, लेकिन बैटिंग में एक और गैप रह गया है। वो गैप है एक स्टैट के थ्रू मैं आपको बताता हूँ अभी। उसके अलावा आपको अंडरडॉग या ऐसे प्लेयर जिस पे आप ध्यान नहीं दोगे, विजय शंकर जो पिछली बार इंजर्ड हो गए, लोग शायद इग्नोर करें, टी नटराजन फिट होने चाहिए कंटिन्यूस। और तीसरा प्लेयर है केदार जाधव, क्योंकि आखिरी दस स्कोर ज़रा देखो, पचास ओवर क्रिकेट जो अभी हुई विजय हजारे ट्रॉफी, दो विकेट, एटी सिक्स, एक सौ एक, पाँच और चौदह, दो फेलियर्स। बीस ओवर क्रिकेट में सब मैच में स्टार्ट है, एक मैच को छोड़ के, सोलह, पच्चीस, इकसठ और चौरासी। बस इसमें एक दिक्कत है, एक की पॉइंट है, केदार जाधव हर बार जो परफॉर्म कर रहे हैं वो खेलें टॉप फोर में, तीसरे या चौथे नंबर पे। अब जो उनको मौका शायद दिया जाएगा वो मुझे लग, नहीं लगता तीसरे चौथे नंबर पे होगा, वो शायद वो छठे पे या पाँचवें पे खेलेंगे। और यहाँ पे उनका रोल कितना कितना वो रोल अडेप्ट कर पाते हैं, वही एक फ़र्क है जो देखना है हमें। अदरवाइज़ आप केदार जाधव का फॉर्म जो देख रहे हो वो डिसेंट दिख रहे हैं। हाँ, अब अब ये एक मार्च तक के स्कोर्स हैं, उसके बाद अप्रैल आ गया तो एक महीने से उतना ज़्यादा मैचेस नहीं है, लेकिन जितने भी खेले वो ये आपके सामने। Highest run scorer start over the years में आप देखोगे तो वार्नर, मनीष पांडे, रिद्धिमान साहा और विकेट टेकर्स में भुवनेश्वर, संदीप और राशिद खान। और वेन्यू एनालिसिस अगर हम देखें तो ये खेल रही है Team चेन्नई में पाँच और दिल्ली में चार, मतलब जो slow match slow turning wickets हैं वहाँ पे ज़्यादा खेल रही है। स्पिनर्स हैवी अगर रखते हैं ये तो इनको शायद उस मैच में हेल्प मिले। और कोलकाता और बैंगलोर, लेकिन सबसे अच्छा रिकॉर्ड है इसका दिल्ली में, लेकिन सबसे बुरा रिकॉर्ड है चेन्नई में। तो दिल्ली का तो इनको रिकॉर्ड अच्छा दिख रहा है, लेकिन चेन्नई में क्या हुआ, चेन्नई में तीन मैच खेले हैं, तीनों हारे हैं इन्होंने। तो एक ये चीज़ है जो सॉर्ट करनी है अभी SRH को। बस चेन्नई में सबसे अच्छी बात है कि इस बार चेन्नई के अगेंस्ट में नहीं खेलना पड़ रहा, चेन्नई के वेन्यू पे खेलना पड़ रहा है और, और कोई Team होगी तो एक वो जो होम एडवांटेज है वो दूसरी टीम्स नहीं ले पाएंगी, लेकिन फिर भी SRH को अपना रिकॉर्ड चेन्नई में इंप्रूव करना पड़ेगा क्योंकि सबसे ज़्यादा मैचेस इनके वहीं हैं। अब जो मैं आपको बता रहा था, जो कमी थी जो मैं स्टार्ट के थ्रू बताना चाह रहा था वो ये थी कि लास्ट दो आईपीएल में आखिरी पाँच ओवर्स में सबसे गंदा किसी का रन रेट है वो SRH का ही है। स्कोरिंग रेट सिर्फ आठ पॉइंट सात चार, जिसका मतलब है पाँच ओवर में आप मुश्किल से फोर्टी फाइव रन्स भी नहीं बना पा रहे, पैंतालीस रन भी नहीं बन रहे। और जो छक्के और बाउंड्रीज मार रहे हैं ऑन एन एवरेज वो भी सबसे ज़्यादा ख़राब है करंट किसी भी Team का पिछले दो साल के। तो ये एक चीज़ बताती है कि उनको क्यों एक फिनिशर ऐसा चाहिए जो हिटिंग कर सकता है, जिसके लिए नबी जाने जाते हैं। तो नबी को आप सरप्राइज ना हो, नबी को देखो अगर आप स्क्वाड में आ, कभी बीच बीच में चेंज होते हुए, सिर्फ इस वजह से क्योंकि इनको एक फिनिशर चाहिए था और एक फास्ट बॉलर चाहिए था प्योर, तो और एक ऑफ स्पिनर। तो ऑफ स्पिनर का काम इन्होंने जाधव से कर लिया, लेकिन जो फिनिशर वाला है वो जाधव को रोल प्ले करना होगा, मुझे ऐसा लग रहा है।
और जो पेसर वाला है वो शायद ये लोग नटराजन के थ्रू ही कराएंगे, मुझे नहीं लगता और कुछ अभी दिख रहा है Team में। तो ये था मेरा एनालिसिस, आपका क्या है ज़रूर बताना। बताना SRH आपको लगती है टॉप फोर में नहीं, मुझसे पूछोगे मुझे ये Team टॉप फोर में फोर और फाइव में दिख रही है, मतलब टॉप फाइव में ये आ सकती है आराम से, ऐसा लग रहा है। और फोर तक भी जाना है, जा सकती है आराम से टॉप फोर के अंदर अगर इंजरी नहीं होती, सबसे बड़ा फैक्टर ये है। तो ज़रूर मैच एनालिसिस देखते रहो, टेलीग्राम पे आ जाओ, FantasyArena यूट्यूब चैनल आपके लिए पूरे आईपीएल में खतरनाक चीज़ है, एकदम क्रिस्प क्रिस्टल क्लियर एनालिसिस जो आपने देखी नहीं होगी, जिस लेवल तक आपने नहीं देखी होगी, वो सब आ रहा है Telegram FantasyArena, Twitter, Instagram, Facebook, mayankglt। तो GLT family refer code है गेम्जी BalleBaazi, और एक नई नई जैसे मैं कह रहा हूँ वो शायद आज आपको शाम को पता लग जाएगा, नहीं तो कल मैक्सिमम। तो रुके रहना, कोई इन्वेस्टमेंट करना हो, कोई पैसा इन्वेस्ट करना हो, रुके रहना। मैं आपके लिए कुछ प्लान कर रहा हूँ, हम लोग डिस्कशंस कर रहे हैं और आपको कुछ इंटरेस्टिंग ही देके जाएंगे। तो ज़रा थम के वेट करके रुक जाना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपका फ़ायदा हो, आप जल्दीबाजी में कोई पैसा मत कमाना। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो आपने लाइक कर दिया होगा। टेलीग्राम पे हम अपडेट दे रहे हैं, थोड़ा सा डिले हो रहा है क्योंकि थोड़े से बीच बीच में काम हो जा रहे हैं, यही सब जो प्लान कर रहा हूँ मैं आपके लिए, तो थोड़ा सा डिले के लिए माफ़ी। बाकी I hope आपका दिन अच्छा जाए और आप I hope आपका आईपीएल अच्छा जाए। पैसे खर्च नहीं करने, पैसे बचाने हैं, ध्यान रखना। ऑल the best इस मैच के लिए और इस टूर्नामेंट के लिए। कमेंट करके बताना है SRH आपको कैसी लगती है।